Hello friends, welcome back to my YouTube channel NutriGold. आज इस वीडियो में मैं आपको बताने जा रही हूँ कि आपकी सेहत के लिए कैसे फ़ायदेमंद है मूली को खाना और आपको मूली को कैसे खाना चाहिए और कब खाना चाहिए। दोस्तों, मानव शरीर में कई प्रकार के बैक्टीरिया होते हैं, जिनमें से कुछ अच्छे होते हैं तो कुछ बुरे भी होते हैं। जब भी हम कुछ पौष्टिक खाते हैं तो शरीर के अच्छे बैक्टीरिया बहुत खुश हो जाते हैं और बुरे बैक्टीरिया मर जाते हैं। आज हम मूली के बारे में बात करने जा रहे हैं, जिनसे आपके आंतों में अच्छे बैक्टीरिया खुश हो जाते हैं, लेकिन मूली खाने का सही समय होता है। गलत समय पर मूली खाने से शारीरिक परेशानियाँ होना संभव है, इसीलिए मूली सही समय पर ही खानी चाहिए। मूली सर्दियों के मौसम में आने वाली बहुत ही खास सलाद होता है और इस समय इसकी खपत भी बहुत ज़्यादा होती है। लोग कई तरह से मूली उपयोग में लेते हैं, जैसे मूली की सब्जी बनाते हैं, सलाद, परांठे या फिर औषधि में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। इतना ही नहीं, मूली के पत्ते का भी बहुत महत्व है। आंतों के लिए मूली के पत्तों का जूस और इसकी सब्जी बनाकर खाई जाती है। मूली में फाइबर की अच्छी मात्रा होती है, इसीलिए इसके सेवन से पेट साफ रहता है। तो अब बात करते हैं मूली खाने के फ़ायदों के बारे में। मूली के सेवन से कब्ज की परेशानी दूर होती है और बवासीर में भी ये आराम देता है। शरीर में जमा हुआ खराब बैक्टीरिया मूली पूर्ण रूप से नष्ट कर देती है। मोटापा कम करने में भी मूली बहुत हेल्प करती है। अगर मूली को कद्दूकस करके उसके रस को बालों में लगाया जाए तो बाल भी बहुत जल्दी लंबे और घने होते हैं। सिर दर्द में मूली बहुत राहत पहुंचाती है। पाचन क्रिया को सही करने में भी मूली काम करती है। खांसी, सर्दी, जुकाम से बचाव करती है मूली। ब्लड प्रेशर मेंटेन करने का काम करती है। डायबिटीज़ के मरीजों के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है मूली का सेवन। इस तरह से मूली के कई गुण और अवगुण दोनों हैं, लेकिन अगर मूली का सेवन सही समय पर किया जाए तो ये नुकसान नहीं करती। एक बात का खास तौर पर ध्यान रखें कि मूली का सेवन सर्दी, खांसी, बुखार, पेट दर्द होने पर और मरोड़े होने पर और कफ के दौरान ना करें। इसके करने पर ये बीमारियां और ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक कर दें, शेयर कर दें एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दें।